और सूत्रों के हवारे से स्वा के बड़ी खबर का रुख करेंगे चार राय बरेली से चनाव लड़ सकती है प्रियंका गांधी सोनिया गांधी की चखा चनाव लड़ सकती है प्रियंका गांधी बड़ी और एहम खबर आपको बतारें राय बरेली से चनाव लड़ सकती है प लड़ सकती है और रहें प्रियंका गांदी वादरा के चनाव लड़ने पर पीजेपी ने तंश कसा डेप्टी सेम केश्व प्रसाद मौर ने तंश कसा ने रखाँ कि कोई कहीं से भी चनाव लड़े जीतेगी तो पीजेपी ही यह लड़ने पर प्रियंका गांदी के तंश कसा पीजेपी के तरफ से डेप्टी सेम केश्व प्रसाद मौर ने कोई भी लड़ लेजी असी की असी जब जीतेएंगे तो लड़े कोई जिसको लड़ना है क्या फरक बड़ता है और मैं ड़प्टी सेम केश्व प्रसाद मौर ने वपक्ष पर उपराश्पति के अपमान को लेकर निशाना साथ उन्होंने कहा कि जनता 24 में वोट से वपक्ष को जवाब देगी वाया खलेश यादों को भी उन्होंने गह रहा है जो बिपच्छ है चाहे वो कांग्रेस हो चाहे सपा बसपा पीमसी जो भी है वो 2024 के होने वाले चुनाव को लेकर के निराथसा और हतासा के गर्त में डूप गए है उनको संबैधानित पदों की मर्यादा का ध्यान नहीं है कभी एक आदिवासी समाज की वेटी राश्पती बनती है तो उनका भी रोध करते हैं कभी एक किसान का वेटा देश का उपराश्पती बनता है तो उनका अपमान करते हैं एक गरीब माबाप का वेटा जो चाय बेचने वाला और पिछड़ी जाती से आने वाला आईसे हमारे प्रधान मंत्री स्री नरिंद मुदी जी का अपमान करते हैं लेकिन इनके द्वारा किये गए अपमान का बदला तो आजार चुबिस के लोकसभा चुनाओं में कमल का बटन दबा करके देश की जनता लेए प्रशाद मौर्या जी जो भी बोलते हैं उल्टे सीधे बयान वाजो देते हैं वो स्री अखले से आदो जी का लिखा हुआ पड़ते हैं और वहाँ सोचें कि अगर उत्तरप्रदेश की जनता को गुमराह कर लेंगे तो 2024 के लोग सवाचुनाओं में समाजवादी पार्टी घमंडिया गडबंधन भाजपा विरोधियों का खाता नहीं खुलेगा और जिस प्रकार से भारती जनता पाठी की आंधी चल लई है तूफान चल रहा है उसमें निश्चित तोर से यह सब उड़ जाएंगे और मानी नरेंद मोदी जी के नेत्रत में तीसे भी बार प्रचंड वहुमत की देश में सरकार बनेगे